Welcome to question answer channel class 10 English की पोएम नंबर 6 है अमेंडा। आज हम करेंगे इसके mcq क्वेश्चंस, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप चिल्ड्रन आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो सो that आपको हमारे सारे अपडेट्स मिलते रहें। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, who is the poet of the poem Amanda? Amanda के पोएट कौन है? Robin Lane. What is the meaning of slouching? Slouching का मतलब क्या है? Sit in a lazy way. आप कभी-कभी ऐसे बैठते हो ना, सीधे नहीं बैठते हो उसको। What could Amanda do if she were a mermaid? Mermaid क्या होती है? जलपरी, जिसकी आधी बॉडी फीमेल की होती है और आधी बॉडी फिश जैसी होती है। तो वो ग्रीन सी में रहेगी और रिलैक्सिंग लाइफ जिएगी। सो राइट आंसर होगा all of the above. Name the literary device used in the line stop that slouching and sit up straight. अब देखो एस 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 एस, बार बार एस एस जो है रिपीट हो रहा है। तो जब भी रिपीटिशन होता है किसी भी लेटर का, वहां पे होता है एलिट्रेशन। हिंदी में इसको बोलते हैं अनुप्रास अलंकार। What does she want to do as an orphan? वो इतनी ज्यादा परेशान हो गई है अपने पेरेंट्स से या उस एल्डर से जो उसको बार-बार इंस्ट्रक्शन दे रहा है, वो कह रही है इससे अच्छा तो ये ना ही हो, मैं ऑर्फन हो जाऊं। ऑर्फन मतलब जिसके मदर फादर, जिसके पेरेंट्स ना हो। एक तो वो कहीं पे भी घूमेगी गलियों में, कोई रोक टोक नहीं होगी, वो डस्ट में खेल सकती है, बेयर फीट मतलब नंगे पैर। सो राइट आंसर है all of the above. What does she imagine being when she pictures herself in a tower? जब वो अपने आप को एक टावर में इमेजिन करती है तो वो क्या इमेजिन करती है कि वो क्या है? वो एक रपुंजल है। What will Amanda's behaviour make people think? Amanda के बिहेवियर से लोगों को क्या लगेगा? अमेंडा के बिहेवियर से लोगों को ये लगेगा कि उसकी जो मदर है या उसके जो पेरेंट है वो उसको बहुत ज्यादा हरेस करते हैं, यानी कि बहुत ज्यादा परेशान करते हैं। Amanda was a dash. Amanda कैसी लड़की है? मूडी लड़की। अगर आपने इस पोएम को पढ़ा है तो कभी तो उसका मूड करता है कि मैं यहाँ से भाग जाऊं, इससे बढ़िया मैं मरमेड हो जाऊं, इससे बढ़िया मैं रपुंजल होती, इससे बढ़िया तो मैं कुछ और होती, इससे बढ़िया तो मैं ऑर्फन होती। तो वो मूड ही है, कभी कुछ कभी कुछ। अमेंडा वांटेड, अमेंडा क्या चाहती थी? अमेंडा चाहती थी कोई रोक टोक ना हो, मुझे बस पूरी तरह फ्रीडम मिल जाए। द वर्ड ड्रिफ्टिंग मीन्स, जब वो ड्रिफ्ट वर्ड यूज करती है मरमेड के लिए तो मरमेड क्या करती है? पानी में मूव करती रहती है स्लोली, धीरे धीरे।
अमेंडा वॉज है, अमेंडा क्या है? अमीडा, अमेंडा है टीनेजर। जैसे आप लोग हो ना जो इस वीडियो को देख रहे हो, एट्थ नाइन टेंथ, ये सब बच्चे टीनेजर होते हैं, ठीक है। तो वो भी एक टीनेजर है आप लोगों की तरह। According to Amanda, who of the following was happier than her? Amanda के हिसाब से उससे ज्यादा खुश कौन कौन है? अमेंडा को लगता है जो मरमेड है, जो पानी में रहती है जलपरी, वो भी मुझसे ज्यादा खुश है। जो ऑर्फन है, जिनके पेरेंट्स नहीं है, वो भी मुझसे ज्यादा खुश है। सो राइट आंसर होगा both A and B. The life of the mermaid, बता दिया मैंने, मरमेड मतलब जलपरी। अमेंडा के हिसाब से मरमेड की लाइफ कैसी है? हालांकि वो रहती तो अकेली है, सॉरी रहती तो अकेली है, लेकिन ब्लिसफुल। ब्लिसफुल का मतलब मजेदार जिंदगी है, कोई रोक टोक करने वाला नहीं है, वो अपने मन की मालकिन है। अमेंडा एक्सपीरियंस्ड, चाहती तो वो फ्रीडम थी, लेकिन उसको क्या मिल रहा था? उसको मिल रहा था डोमिनेंस, मतलब कोई उस पर डोमिनेट कर रहा था, चॉकलेट मत खाओ, अपना होमवर्क कर लो, ऐसे मत बैठो, सीधे बैठ जाओ, जूते साफ कर लो, तो कोई ऊपर से बार बार उसको डोमिनेट कर रहा था। Next, Amanda compared herself with, Amanda ने अपने आप को किससे कंपेयर किया? उसने अपने आप को कंपेयर किया था रपुंजल से, जो कि एक टावर में रहती थी। गाइज अभी तक इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज यार एक लाइक कर देना। आपके एक लाइक से, एक सब्सक्राइब से बहुत मोटिवेशन मिलता है। मैं तीन तक काउंट करूंगा चिल्ड्रन, प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। One two three. I hope children आपने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। Thank you guys. Amanda was asked by either a parent और एन एल्डर। अमेंडा के जो पेरेंट है या कोई पेरेंट है वो क्या कह रहा है उससे? अपने नेल्स मत चबाओ, ऐसे मत बैठो, शोल्डर्स को ऐसे मत करो, सीधे बैठ जाओ। सो राइट आंसर होगा all of the above. What did spoil Amanda's childhood pleasure? Amanda का जो चाइल्डहुड है वो किसकी वजह से बर्बाद हो रहा था? Constant controls exercised by her parents and elders. उसको घर में लगातार इंस्ट्रक्शन मिलते थे, ऐसे मत करो, ये मत करो, चॉकलेट मत खाओ, जूते साफ कर लो, होमवर्क कर लो। What does the speaker forbid Amanda? जो अमेंडा को इंस्ट्रक्शन दे रहा है वो क्या खाने से मना करता है? चॉकलेट खाने से मना करता है। अगर वो चॉकलेट खाती है तो उसके एक्ने हो जाते हैं। Who was Rapunzel? Rapunzel कौन थी? एक फेरी थी, एक परी थी, जिसको एक विच ने बंद कर लिया था। Who had imprisoned Rapunzel को किसने कैद में बंद कर लिया था? एक विच। विच होती है एक जादूगरनी। Amanda would rather indulge in fantasies than, जब भी अमेंडा से कुछ काम करने के लिए कहा जाता था वो अपने ही ख्याली पुलावों में खो जाती थी। तो मतलब उससे कहा जा रहा है रूम साफ कर लो, जूते साफ कर लो, लेकिन वो अपनी ही फैंटेसी में खो जाती थी। How is silence described? तो वो कहती है इतनी मैं परेशान हो गई हूँ, मुझे तो साइलेंस चाहिए। और साइलेंस को वो क्या कहती है? गोल्डन, मतलब बहुत अच्छा।
How should Amanda sit? Amanda को कैसे बैठने के लिए कहा जाता है? स्ट्रेट, सीधे बैठने के लिए। She is being instructed to, उसको क्या कहा जा रहा है? उसको कहा जा रहा है टू क्लीन हर रूम, अपना रूम साफ कर लो। What does Amanda wish to do in the sea? समुद्र में वो क्या करना चाहती है? वो वॉच सॉफ्ट मूविंग वेव्स, जो वेव्स हैं जो ऐसे ऐसे मूव करती है उनको धीरे धीरे देखना चाहती है आराम से, बिना किसी डिस्टर्ब के। Who is asked to stop sulking? जैसे आप किसी बच्चे को डांट दो तो वो थोड़ा सा नाराज सा हो जाएगा आपसे, तो किससे कहा जा रहा है सल्क मत करो? अमेंडा से कहा जा रहा है, ज्यादा नखरे दिखाने की जरूरत नहीं है। What was Amanda to finish? Amanda से क्या फिनिश करने के लिए कहा जा रहा है कि अपना होमवर्क कंप्लीट करो। Name the literary device. Stop, slouching, sit straight, S S S S बार बार आ रहा है तो एलिट्रेशन है। What should Amanda not, why should Amanda not eat chocolate? क्यों नहीं खानी चाहिए? क्योंकि उससे दाने दाने हो जाते हैं, एक्ने हो जाते हैं उसके। शी इज इंस्ट्रक्टेड टू, क्या इंस्ट्रक्ट किया जा रहा है उससे? उससे ये कहा जा रहा है कि सीधे बैठो, सिट अप स्ट्रेट। वो कह रही है, सोच रही है, I am an orphan roaming in the street, I pattern of dust, this this, ये सब वो सोच रही है। The tone of the given line, in lines की जो टोन है वो कैसी है? पीसफुल है, बहुत शांति है। The golden silence is contrasted with, जो गोल्डन साइलेंस है उसको किससे कॉन्ट्रास्ट किया जा रहा है? उसको किया जा रहा है कांस्टेंट इंस्ट्रक्शन रिसीव्ड। भाई एक तरफ तो वो इमेजिन करती है कि मैं बिल्कुल साइलेंस में हूं, मेरी पूरी फ्रीडम है, और एक तरफ उसकी लाइफ में बार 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 उसको कोई रोक रहा है, टोक रहा है। In Amanda there are 7 stanzas, इस पोएम में 7 स्टेंजास। द सी को कैसा बताया गया समुंदर को? Languid and emerald. Children, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में, देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे। Amanda was a dash girl, कैसी लड़की थी? एंग्री, मूडी, सेल्फिश या ऑल ऑफ दीज? आप चाहो तो अपने आंसर में ए, बी, सी या डी लिख देना कमेंट में, मैं समझ जाऊंगा। सो आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.